आज fried dal bati बनाएंगे। ये दाल है, तुअर का दाल है। एक छोटी कटोरी दाल को आधे घंटे पहले भिगो कर रखे हैं, इसे साफ़ करके कुकर में डालेंगे। हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, डेढ़ गिलास के करीब पानी डालेंगे। ढक्कन लगाकर इसे चार विसिल आने तक पकाएंगे। एक साइड हम baati के लिए आटा गूँथ कर तैयार करेंगे। दो बड़ी कटोरी baati का आटा है, इसमें मक्का और गेहूं का आटा दोनों मिक्स है। रवे की तरह थोड़ा दानेदार है ये। दो चम्मच तेल डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक, अजवाइन एक छोटी चम्मच, बेकिंग सोडा है दो पिंच डालेंगे, दो पिंच ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। इसे मिक्स करेंगे। इसमें तेल डालेंगे। तेल डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। मोयन को चेक कर लेंगे। इसे मिक्स कर लिए हैं। मोयन को चेक कर लेंगे। अगर ये लड्डू की तरह बन रहा है तो परफेक्ट है ये। इसमें अब ज़्यादा नहीं डालेंगे तेल। पानी डालकर आटा गूँथ लेंगे। सॉफ्ट ही आटा गूँथेंगे, ज़्यादा हार्ड नहीं गूँथेंगे। सॉफ्ट डो तैयार कर लिए हैं। इसे ढक कर रखेंगे आधे घंटे के लिए। बैगन और टमाटर को धोकर साफ़ कर लिए हैं, इसे भून लेंगे। एक लहसुन है, तीन हरी मिर्च डालेंगे, आप तीखे के अनुसार से डाल लें। सभी को भून लेंगे। दाल चार सीटी आ गया था, गैस का फ्लेम ऑफ किए हैं। दाल में तड़का लगाएंगे। पैन में तेल गरम करेंगे, जीरा राई डालेंगे, हींग डालेंगे, लहसुन को बारीक बारीक काट कर डालेंगे। लहसुन को भून लेंगे। लहसुन का कलर चेंज हो गया है। बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च को भी बारीक बारीक काट कर डालेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। प्याज भूनने लगा है, हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर डालकर मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। मिक्स कर लिए, भून लिए हल्दी पाउडर को।
धनिया पाउडर छोटी चम्मच डालेंगे, आधी छोटी चम्मच। उससे थोड़ा सा कम जीरा, सौंफ का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। सभी को भून लेंगे। एक मिनट भून लेंगे मसाले को। मसाला भून गया है। बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर इसे बारीक बारीक काट कर डालेंगे। टमाटर डालकर मिक्स कर लेंगे, भून लेंगे। नमक डालेंगे। दाल में भी नमक डाले हैं, इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। मसाले के लिए बस डालेंगे नमक। नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाएँगे। टमाटर सॉफ्ट हो गया है, मसाला भी भून गया है। दाल डालेंगे। दाल डालकर मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा ही ठीक है दाल, थोड़ा सा पानी डालकर मिक्स कर लेंगे। दाल को दो से तीन मिनट पका लेंगे। ढक्कन लगाकर पका लें। दो मिनट के बाद ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे। दाल उबलने लगा है, उबाल आ गया दाल में। इस दो मिनट और पकाएँगे। इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच। मिक्स कर लेंगे। धनिया पत्ती डालेंगे बारीक बारीक काट कर। धनिया पत्ती डालकर मिक्स कर लेंगे। एक मिनट और पका लेंगे। ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखेंगे दाल को, ठंडा होने पे वैसे भी ठीक हो जाता है दाल। इससे ज़्यादा नहीं पकाएँगे, एक मिनट पका लिए हैं। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। बैगन और टमाटर को भून लिए हैं, सभी को एक बर्तन में डाल लेंगे। धनिया पत्ती, लहसुन और मिर्च को बारीक बारीक काट कर डालेंगे। टमाटर और बैगन का छिलका निकाल कर डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक और तेल डालेंगे, सरसों का तेल। फिर डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसे चॉपर में भी डालकर चॉप कर सकते हैं, सब अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसे हम चम्मच से ही मिक्स कर लिए हैं। बैगन टमाटर का भरता बनकर तैयार हो गया है। बाटी बनाएँगे। बाटी का आटा वो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये थोड़ा सा हार्ड हो गया है डो, इसलिए हम सॉफ्ट लगाए थे, हल्का सा गीला टाइप का। पानी सोख लेता है बाटी का आटा। इसे मिक्स करके इसे लोई बनाएँगे। ज़्यादा बड़े नहीं बनाएँगे, मीडियम साइज़ का ही लोई बनाएँगे।
इस तरीके से ही सारे बाटी को तैयार कर लेंगे। एक बड़े बर्तन में पानी गरम करेंगे। सारे बाटी को तैयार कर लिए हैं। पानी गरम हो गया है। पानी में उबाल आने लगा है। पानी उबलने लगेगा तब सारे बाटी को डालेंगे। एक एक करके सारे बाटी को डाल लिए हैं। इसे ढककर दो मिनट के लिए पकाएँगे। दो मिनट के बाद इसे मिक्स कर लेंगे। छः से सात मिनट में ये पक जाता है। ये ऊपर की तरफ तैरने लगेगा, तब तक इसे पकाएँगे। बाटी तैरने लगा है तो इसे निकाल लेंगे। सारे बाटी को निकाल लेंगे। सारे बाटी को निकाल लिए हैं। इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। ठंडा होने के बाद ही इसे तलेंगे। बाटी ठंडा हो गया है। एक साइड तेल गरम करने के लिए रखेंगे बाटी को तलने के लिए। बाटी को इस तरीके से काटेंगे तो ये टूटेगा, बहुत ही सॉफ्ट होता है ये। ज़्यादा पतला भी नहीं काटेंगे, पतला काटने से भी ये टूटने लगता है। बाटी को इस तरीके से चारों साइड से घुमा कर काटेंगे, ये नहीं टूटेगा इस तरीके से काटेंगे तो। सारे बाटी को इस तरीके से ही काटेंगे, थोड़ा सा मोटा काटेंगे। सारे बाटी को काट कर रखेंगे। तेल गरम हो गया है, बाटी को डालेंगे गरम तेल में। एक मिनट के बाद इसे पलट लेंगे। दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे बाटी को। सारे बाटी को पलट लिए हैं, दूसरे साइड भी पलट लेंगे। दो मिनट के बाद बाटी का कलर चेंज होने लगा है। इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे बाटी को। बाटी का कलर चेंज हो गया है, गोल्डन कलर का हो गया है बाटी, इसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से सारे बाटी को तल कर तैयार करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें।
दूसरे बैच में इसी तरीके से सारे बाटी को फ्राई कर लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट बनता है ये, ऊपर से क्रिस्पी रहेगा ये। दाल बाटी आल बैगन टमाटर का भरता बनकर तैयार हो गया है। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें। Thank you, bye.